जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ Acharya Sandhya Saxena, Maa Laxmi Jyotish Adhyatmik by Sandhya Saxena Sandhya Saxena astro love solution by Sandhya Saxena से आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। मुझसे अक्सर लोग पूछते हैं, मेरा काम होगा या नहीं होगा, वो मुझसे प्यार करता है या नहीं करता है, मेरा पति या मेरी पत्नी मेरे प्रति वफादार रहेंगे या नहीं रहेंगे, क्या मेरी शादी चलेगी या नहीं चलेगी। इस तरह से बहुत सारे लोग बहुत सारे प्रश्न पूछते हैं। तो आज मैं आप लोगों को एक जो है आप लोगों के लिए एक आसान सा प्रश्न का उत्तर लाई हूँ और इसमें आपको क्या करना है, आपको भगवान श्री गणपति महाराज का ध्यान करना है और उसके बाद आपको एक से लेके नौ तक के बीच में आपको एक गिनती को चुनना है। आप एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ में से कोई भी एक गिनती चुनेंगे और उससे पहले आपको भगवान श्री गणपति महाराज का ध्यान करना है और भगवान श्री गणेश का ध्यान करने के बाद आप कोई भी एक गिनती चुनेंगे, जैसे आपने दो चुना, तीन चुना, चार चुना, और उससे पहले आपको जो भी आपके मन में प्रश्न है, और प्रश्न ये है कि क्या मेरा जीवन साथी या मेरा साथी मुझे सच्चे दिल से प्यार करता है, मैं ये जानना चाहता हूँ या चाहती हूँ। तो आपको भगवान श्री गणपति महाराज का ध्यान करते हुए कहना है कि हे भगवान श्री गणपति महाराज, मैं जानना चाहता हूँ या जानना चाहती हूँ कि क्या मेरा साथी, उसका नाम सोचेंगे, मुझे सच्चे दिल से प्यार करता है या नहीं करता है। ये प्रश्न आप किसी के लिए भी पूछ सकते हैं, अपने दोस्त के लिए पूछ सकते हैं, पति के लिए, पत्नी के लिए, बॉयफ्रेंड के लिए, गर्लफ्रेंड के लिए, या कोई भी जिससे भी आप प्यार करते हैं, आपके माता पिता, भाई बहन, कोई भी हो सकता है, उसके लिए पूछ सकते हैं। और उसके बाद आंखों को बंद करके एक से लेके नौ तक की मैं आपको डिजिट दिखा रही हूँ, उन डिजिट में से आपको किसी एक को डिजिट को चुन लेना है अपने लिए और उसके बाद मैं उसकी आपको प्रेडिक्शन दूंगी। जो भी आपने सोचा होगा उसके हिसाब से आपको उसकी यही हाथों हाथ प्रेडिक्शन मिलेगी और आपको पता चल जाएगा कि आपका साथी आपको सच में प्यार करता है या नहीं करता है। अधिक जानकारी के लिए eight one two six four seven six three double nine मेरा व्हाट्सअप नंबर है, उसमें व्हाट्सअप कर दीजिएगा जब भी आपको कोई मदद की ज़रूरत है। आप मुझसे कुछ भी पूछ सकते हैं, आपको बस व्हाट्सअप पे मैसेज ही ड्रॉप करना होगा। तो अब मैं शुरू करती हूँ।
यदि आपने एक नंबर चुना था आंख बंद करके और आप जानना चाहते हैं आपका प्यार आपसे प्यार करता है या नहीं, तो मैं आपको बता दूं कि आपका प्यार आपसे पक्का प्यार करता है। उसके दिल में सिर्फ आप ही हैं और वो आपको लेके बहुत ज़्यादा सीरियस है और आपसे बेइंतहा प्यार करता है। यदि प्यार में थोड़ी बहुत कुछ कमी है तो उसके लिए आपको भगवान विष्णु के शरण में जाना चाहिए और उनकी पूजा अर्चना करनी चाहिए और उनसे प्रार्थना करनी चाहिए, जिससे कि आपका प्यार में अगर कोई कमी रह गई है तो वो उसको पूरी कर सके। यदि आपने अपने प्यार को जानने के लिए नंबर दो का चुनाव किया गया है तो फिर आपको पता होना चाहिए कि आपका प्यार आपसे प्यार तो ज़रूर करता है, लेकिन उसके मन में कभी-कभी शक और शंका हो जाती है और कभी-कभी वो भ्रमित हो जाता है, बातों से किसी दूसरे के बहकावे में आ जाता है और कभी-कभी सोचता है कि मुझे प्यार करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्या ये मेरे लिए ठीक रहेगी यानी कि या रहेगा, यानी कि उसके दिमाग में कई तरह की वहम और बातें आ जाती हैं। कभी-कभी वो आपको लेके भ्रमित हो जाता है। इस तरह से वो चाह के भी आपको कभी भी हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाता है। उसके प्यार में कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी रह जाती है। अगर आप चाहते हैं कि आपका प्यार आपके प्रति भ्रमित ना रहे, आपको सच्चे दिल से प्यार करे, तो आपको भगवान शिव की उपासना करनी चाहिए और भगवान शंकर का ध्यान करना चाहिए। यदि आपने नंबर तीन चुना था ये जानने के लिए कि आपका प्यार आपसे प्यार करता है या नहीं, तो मैं आपको बता दूं कि आपके प्यार को पाने के आपके फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है। आपका जो प्यार है वो कभी-कभी जो है इंटेलेक्चुअल सोचने लगता है, कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही अपने दिमाग और बुद्धि को लगाने लगता है। उसकी वजह से उसके ऊपर जो इमोशंस है उसके डिसबैलेंस होकर उसके ऊपर जो है इस तरह की बातें हावी हो जाती है, वो प्रैक्टिकल कुछ ज़्यादा ही हो जाता है और वो उस प्यार के फ़ायदे और नुकसान सोचने लगता है कि मुझे ये करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। और वो आपके साथ भी कभी-कभी फ़ायदे नुकसान सोचता है, जिसकी वजह से प्यार में वो आपको मैं कह सकती हूँ कि आपको सौ में से शायद सत्तर या अस्सी परसेंट ही प्यार करता है। लेकिन अगर आप गुरु बृहस्पति की शरण में जाएं, अगर बृहस्पति के पूजा पाठ अनुष्ठान करते हैं या भगवान श्री हरि विष्णु का ध्यान करते हैं, तो ये आपका सौ परसेंट प्यार हो सकता है।
अगर इस प्रश्न के आंसर में आपने चार नंबर चुना था तो चार नंबर का मतलब ये हुआ कि आपका प्यार पूर्ण रूप से दूसरे लोगों के ऊपर निर्भर हो गया है, यानी कि उसका दिमाग बहुत ज़्यादा जब चलता है तो वो व्यक्ति जो है दूसरे लोगों की सुनने लगता है, वो आप पे विश्वास नहीं कर पाता है या उजुल फुजुल तरीके से अगर उसको कोई समझा दे, आपके बारे में अगर कोई गलत भी बोल देगा तो वो उसको ध्यान में रखकर उसके बारे में सोचेगा और आपको सच्चे दिल से प्यार नहीं कर पाता है। ऐसे व्यक्ति में अगर आपने चार नंबर सोचा है तो आपका प्यार जो है कभी-कभी शक्की भी हो जाता है, आपके प्रति पूर्ण रूप से जो है ईमानदार नहीं होगा। कभी-कभी आपके ऊपर ज़रूरत से ज़्यादा शक करेगा, कभी-कभी आपके ऊपर ज़रूरत से ज़्यादा अपनी बातों को लाद देगा, ऐसा मत करो, वैसा मत करो, मुझे तुम्हारा ये पसंद नहीं है, वहाँ ये पसंद नहीं है, वहाँ क्यों जाते हो, ऐसा क्यों करते हो। ये सब जो भी वो करता है वो इस चार नंबर की वजह से करता है। और अगर आपका साथी ऐसा करने लगा है तो आपको महादेव की शरण में ही जाना चाहिए और महादेव से प्रार्थना करनी चाहिए कि आपका साथी आपके ऊपर शक करना छोड़ दे और वो आपको हंड्रेड परसेंट पूरा प्यार करे। यदि आपने चार नंबर चुना है तो आपका प्यार खतरे में है, क्योंकि शक और ज़रूरत से ज़्यादा बॉन्डेशंस किसी भी रिश्ते को ख़त्म कर देती हैं, तो आपका रिश्ता भी थोड़ा ख़त्म होने के कारगर पे है, इसलिए आपको उसको रोक देना चाहिए। यदि आपने पाँच नंबर चुना है, यदि आप पाँच नंबर सोच रहे हैं तो आप समझ जाइए कि भगवान गणेश जो है उसको बुद्धि दे रहे हैं। और पाँच नंबर का मतलब यह है कि थोड़ा सा यदि वो भगवान गणेश की पूजा करे, आप खुद करें, तो आपका साथी आपको और भी अच्छा प्यार करेगा। यानी कि अगर आपने पाँच नंबर चुना है तो आपका जो साथी है वो आपको प्यार करता है, लेकिन वो इमोशनली बहुत ज़्यादा डिसबैलेंस नहीं है। जब भी वो आपके बारे में सोचता है तो थोड़ा सा दिमाग से भी काम लेता है। हाँ, आपको यकीनन प्यार करता है, लेकिन उसका प्यार आपके प्रति मात्र नब्बे प्रतिशत हम कह सकते हैं। यदि बुद्धि के देवता भगवान गणेश की आप पूजा करना शुरू करें, भगवान गणेश से प्रार्थना करें, तो आपका ये प्यार हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो ये था, मैंने आपको बताया है कि एक से लेके पाँच तक की आपने गिनती चुनी और उसमें से मैंने आपको बताया आपने कौन सा नंबर चुना है जिसके द्वारा बता सकती थी मैं आपको कि आपका प्यार आपके प्रति कितना वफादार है, कितना आपको सच्चे दिल से प्यार करता है। लेकिन अगर आपने चार नंबर चुना था तो मैं आपको बता दूं कि आपका प्यार पूर्ण रूप से आपके प्रति वफादार होने में थोड़ी दिक्कत है, क्योंकि ऐसे लोग जो थोड़े शक्कालु होते हैं, शंकालु होते हैं और थोड़ा सा अपना दिमाग ज़्यादा लगाने लगते हैं रिलेशनशिप में, और जिनको बहकाना आसान होता है, ऐसे रिलेशनशिप जल्दी से बचते नहीं है। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई भी समस्या हो तो eight one two six four seven six three double nine पे व्हाट्सअप करना है। यदि आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत है, परेशानी है, आपको सिर्फ व्हाट्सअप पे मुझे भेज दीजिए मेरे नंबर पे जो भी समस्या है। अगर आप कोई दान करना चाहें, यदि आप किसी भी तरह की कोई सर्विस लेना चाहें या सीखना चाहें या कुछ मेडिटेशन लेना चाहें या पूजा पाठ कराना चाहें तो भी आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।